आपको इस वीडियो में हाच है 21st of August और उसी के साथ साथ अगर आप पिचार पर नहीं है तो आपके सब्सक्राइब कर दिए कोई भी कोई भी कुशन कोई भी कमें सेक्सेशन बता सकते हैं और अभी अभर अभर में वेबसैट में चाते हैं सारा इसानी है एकसेस कर पाएंगे जो इम्पोर्टन यूज है अब सबस्क्राइब ले सकते हैं मत्री में अर्शिप शर्ली में अखसेस कर पाएंगे और जाके चकी यहां पर आपका एक मिडरी अकसेस होता है कि यहां पे buying selling का जो pressure buying pressure selling pressure वो हमें समझना पड़ेगा उसी के साथ market आपका किस तरीके से बीफ कर रहा है उसके बारे में हमने बहुत details में बात किया है और वही हम समझने के कोशिश करेंगे जैसे अगर हम chart को देखते हैं तो यहां पे हमें आपका recovery हो रहा था पर सारा दिन जो था वह फ्लैक ता और आपका अपका gap-up होके आज भी आपका उपर की तरफ जाएगा यहां पर इस पॉइंट में आके फिर आपका profit booking होने के चांसे से so selling pressure यहां पर बाइंग प्रेशर यहां पर रहेगा selling pressure उतना है नहीं अभी so sellers are not there, the bulls are not, the bears are not there, bulls are so अभी जो है हम गेम थोह से खेल सकते हैं Reliance communication अगें 4% यह उपर की तरफ भागा हुआ है so it is a very manipulated stock और जो बाकी जो नियूस के बारे में हम जो है बात करेंगे चलो, move करते हैं और यहां पर देख पारे है important news को जो हम check करेंगे और अगर हीट माप देखते हैं तो market was quite positive जो FMCG वहां पर positive आपको देखने को मिला था banking sector has been kind of you know hit and miss और जादा कोई movement है नहीं the market was quite flat today तो अगर हम आज के जो headings है या जो headlines है उसके बार में अगर हम देखते हैं अनियर बहुत जादा कुछ कुछ चीज़ें हैं जिसके बार में बात करेंगे डिटल्स में और अनियर बहुत 53 आपका headlines है तो अगर आप सारा content देखना चाहते है तो आपको हमारे website में यह सारा चीज मल जाएगा link आपका description में दिया होगा यहां पर सबसी केबल जातर आपका internet आप इस्तेमाल करते हैं वह आपका रिलाइंस कम्मुनिकेशन ओन करता है यानि चोटा आंबानी भाई उसके अंडर की अंडर सी केबल के माधिम से आप इंटरनेट अक्सेस कर बारे हैं यहां पर हमें क्या देखना है कि 3 major undersea cable projects to Africa Pulse India Asia Express and India Europe Express are set to significantly boost India's digital connectivity और यहां पर यह operation होगा October से March तक and will increase existing data capacity by more than 4 times तो यह expected था और आपको समझना पड़ेगा कि जादा तर जो भी आपका internet का सिवा आपको मिलता है या जो भी आप globally access करते हैं वह undersea cable के माधिम से ही किया जाता है और यह बहुत साल लगता है बहुत साल और साल यह काम किया जाता है मतलब यहां पर shipping companies involved होती है जो आपका जो अंडर सी जो लें होता है वह बहुत लंबा प्रोसेस होता है टेक्स months and it takes years to be honest तो अभी जो है इसको operational लगर किया जाता है so that will be a very good thing और यहां पर connectivity आपको क्या देखने को बहुत है to Africa Pulse, India Asia Express and India Europe Express which is a very good thing सबसे बड़ा advantage होगा जो भी आपका internet की connectivity है internet का bandwidth है क्योंकि इंडिया में population जो है बुल जादातर internet अभी use नहीं कर रहा है जियू के बाद इम से penetration तो हुआ है but उसका consumption उसको और बढ़ाना पड़ेगा जितना ज़्यादा आप उसको बढ़ाएंगे तो फिर यहां पर data consumption जितना ज़्यादा होगा that is kind of a metric जिसको आप use कर सकते है compared to GDP यहां पर ज़्यादा data आपका consumption किया जाता है यहां बहुत सकते हो कि standard of living जो है उसके होता है घर में wifi है mobile में internet है सो बहुत ही असानी से data और जो information उसका access कर पाते है उसको utilize कर पाते है अपने फाइदे के लिए अपने life को बहतर बनाने के लिए बर जो low income group से हैं जिसके पास जो बहुत ही महनत मुझदोरी का काम करता है लिबरेस काम करता है तो उसके पास data जो है उसका utility एधर entertainment लिए होता है थोड़ा बहुत information करता है करने के लिए होता है और बाकी जो है download करने के लिए होता है तो उसका consumption अगर हम देखे अगर हम देखे अगर हम देखे तो low income group में आपका data per person consumption बहुत कम है और इंडिया में क्योंकि एक larger population जो जातर even यह जो आप video देख most probably profit नमा यह जो channel है इसमें आपका computer का माधिम से देखते हैं बट जातर जो में दूसरे channel से वहाँ पर आपका near about 95% जो आप मेरा traffic आता है यह website में भी traffic आता है वो आपका mobile से ही आता है तो इसलिए mobile जो है लोग computer उनके पास नहीं है maybe desktop नहीं है laptop नहीं है बट सब के पास mobile है त तो overall अगर हम देखें data center इंडिया में बनाया जा रहा है उसी के साथ-साथ-साथ यह undersea cable के माधिम से data center का जो utility है वो इंप्रूव होगा जो data consumption है local population का वो इंप्रूव होगा that is a very good metric है and definitely जो telecommunication company है ISP एन डेटा service provider है data centers है वो companies का जो है बहुत जादा फायता होने आला है export है that is IT तो वहाँ पे एक अच्छा boost हमें देखना को मिलेगा so that is something which you need to look into CCI जो है वो अपका R.I.L. Disney का merger जो है वहाँ पर बात्चेश चल रही है the competition commission of India has raised concern about the proposed 8.5 billion merger between Reliance Industries and Walt Disney so Disney host star बहुत दिर से कोशिश करें पहले है पहले hot star था फिर दिजनी को डिजनी दोस कोवर्टेक कर लिया फिर दिजनी जो है अभी भी struggle कर रहा है और जो US map का जो वो culture है वो India में वो लाने कोशिश करें वो भी कुछ हद तक जो है corporate में अभी seepin हो चुका है and फिर भी उस जग पर आपको क्या देखना हो मिला है कि Reliance जो है basically tie up करना चाहते है विसलिए merge करना चाहते है और वहां पर CCI जो है जो monopoly को avoid करना चाहते CCI जो है और उन्होंने बताए कि भाई ये जो है तो अब बातचीत करना पड़ेगा थोड़ा सा में देखना पड़ेगा तो असा scrutiny होगा market competition जो है monopolize हो जाता तो market competition कम हो जाता तो that is something you do not want already reliance जो है जैसे मैं आपको पहले ही बता है कि वो larger picture को देखते हैं वो चिंदी business नहीं देखते हैं चोड़ा चोड़ा बिजनस नहीं देखते हैं वो देखते हैं कि मैं किस तरीके से एक industry में आकर उसको पूरा capture कर सकता हूँ ऐसा नहीं कि मैं industry में market leader बनना चाहता हूँ कि मार्केट को काप्चर करना चाहते हैं rather than they want to monopolize become the monopoly in the market rather than become the market leader तो वही चीज़ आपको कहां पर देखने को मिला था अभी आपको देखने को मिल रहा है कि retail में retail section में अगर हम देखते हैं तो विशाल में का मार्ट फिर बाकी जो brands है big bazaar तो खतम हो चुका है तो इसी जगा पर जो है आपका reliance is the leader और आप देखोगे तो इसी तरीके से जो है यह बिजनस कर रहे है रिलाइंस जो है वो अपोर्ट वाले बिजनस में नहीं आता क्योंकि अडानी और अडानी जो है वो यहां पर यहां पर आपका अंभानी है तो यह थोरह सापको समझना पड़ेगा यह साल्क समझना पड़ेगा फिर जो अघ्र है घेम के माधिम से पहल प्रू किसी प्रूप कर सकें ऊपका 50,000전 करोर선 घ्री》 करने भालों इनुंशत एंटरपरेश इंवच्पनी अच ट्जु पर देखिस क्र?" यहां पर हमें किया देखने को मिला है that a lot of companies are going there and we can expect that CBN जो है उनके नेत्यत में या उनका जो गवर्मन है उनके अंडर में जो है we can expect that अमरावुती a whole city will be developed and आपका यहां पर अंडरप्रदेश में huge amount of investment will be there and यहां पर a lot of migration especially जो educated bong से that is quite sad they will be moving to Hyderabad or Andhra Pradesh for jobs so yeah that's about it so कल हमने बात किया था कौन कौन से स्टेट से कौन कौन से जगा जहां पर सबस्टादाए इंवस्मेंट हो रहा है Delhi NCR, Gujarat, Amharashtra, Karnataka, Tamil Nadu and the fifth one is Andhra Pradesh Baiju Ravindran, Baiju निरबाओ most probably खतम हो चुका है Baiju Yadri Ravindran he is looking to survive the company he is not looking to give up and basically exit so he has assured employees that the salaries will be paid prompt once he regains control of the company's accounts so let's see how it works and care कर सकते है UBS उसने आपका Blinkit का Valuation 15.4 billion dollar लगाय है and it is the largest contributor to the Zomato's overall valuation so it looks like it has paid off and yeah, very good thing Foxconn जो है आपका iPhone 16 जो आपका Pro and Macs का assembly उस्चुरू करने वाले है कहाँ पे आपका Tamil Nadu में Sipkot Sipkot such a very good thing so Foxconn आपका Chinese company Chinese company भी सिल आपर सलीघ करे है so they are taking out the whole Chinese unit and putting it here Grasem Industry भी हाँ आपका 20,000 करो का KPEX है 2024 भी में which is the largest and here on KPEX and here on KPEX and here on KPEX which is the acquisition on KPEX and the main objective is expansion and growth and investment और यहां पर बिर्ला उपस में भी उन्होंने इन्वेस किया है उन्होंने निया ब्रैंड जो रंका जो ब्रैंड उसमें भी वो नियर वो दो थी नजार करोर जो इन्वेस करें तो ब्रैंड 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 आपका अडानी सिमेंस Central Hospitals तो यहां पर वही चीज हो रहे है कि क्या कर सकते हैं क्या कर सकते हैं। Reliance to invest 1,000 KRO to stem CBM output fall CBM मतलब होता है coal bed methane Energy sector के बार में हमने बात किया था CBM जो है उसके माधियम से methane को इस्तेमाल करता है Natural gas के इसाब से इसके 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 बात किया है Ongoing monsoon season has reached to excess of 7.3% और इसके वए से पाइदा यह नाफा नक्सान आपको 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 पता है Inflation बढ़ेगा Food import बढ़ेगा Dollar will become more expensive Forex के उपर pressure बढ़ेगा और जो चीज़ें उसके डाम बढ़ेगे And market में आपका तगड़ लेवल पर होड़िंग होने वाला है आज लगता है कि जल्दी दे न्यूज़ वो खतम हो जाएगा चलिए मूफ करते हैं अगली न्यूज़ पे सब को यह वही पर मुफ कर रहा है कल यह परसों ने बात किया था था ना कि जितने ही सारे अपनी अरिया में गेम केलते हैं अभी यह आपको देखने हो मिला कि वह दूसरे अरिया में भी जा रहे हैं वहां पर गेम केल रहे हैं यहां पे They want to capture the premium market तो premium जो भी segments यह जो भी cities जो आपको पता है जैसे दिली NCR हो गया फिर आपका मुंबई हो गया पुने हो गया बैंगलोर हो गया ताने हो गया अभी मुंबई है फिर आपका नौइडा है गुर्गों यह तह एंदर बाद हैं REIT जो है उसने आपका 1.37 crore यह 1.37 crore जो है वो पेवेक किया है to its unit holders REIT के मतलब है Real Estate Investment Trust तो यहां पे यह तो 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 यहार किया जाते इसके मादिम से आपका real estate में इंविस्ट किया जाता है So it's a very good thing और यहां पर profit booking आपको यहां भी देखने को मिल रहा है So FBA turned to primary market amid soaring stock valuation Primary market का मतलब क्या होता है बोलो तो अप Primary market secondary market जो भी आप stock purchase करते हैं BAC में नसी में that is the secondary market primary market मतलब जब आपका listing होता है वहां पर सबसे पहले आपका purchase करते हैं प्राइमरी मार्केट क्योंकि secondary market में वैलोईशन प्राइमरी मार्केट से जाता है So typically वह उल्टा होता है Superchart दो So हम यह expect कर सकते हैं थोड़ा तोड़ा पैसा जो हो निकालेंगे गोरा निकालेगा But DC जो हो पुश करेंगा So market गिरने वाला है And Reliance का जो जीओ है उसका news हमें आया है But उसमें कोई दिकर नहीं हो क्योंकि दूपली है मार्केट में Hospitality seems getting 29% more investment at $436 million this fiscal So hospitality मतलब होता है कि आपका hospital होगे Hospital नहीं sorry Hospitality मतलब होता है कि आपका hotels है Resorts है यह luxury यह सारे segment में आपको रिलिस्टर डेवलपर्स है सारे सारे इंवेस्ट कर रहें So more or less like decent So वही जीज हमें देखने हमें कि 13-minute कलदा जो है नियूस खतम होगे Which is a very good thing And that's about it for today That shows that जादा नियूस आज है नहीं और बाकी जो important news आपको हमारे website ने बत जाएगा So definitely visit किजए हमारे website को And thank you for watching this video Take care of our channel And website को visit किजए कोई भी कोशन कोई यह कमिसेशन मता सकते हैं Bye